हेलो गाइस मैं हो समीर आपके सामने यहाँ पर एक स्प्रीड ऐसी है इसके कूलिंग कोईल आप देख सकते हैं कि बहुत ज्यादा डिल्टी है तो कूलिंग कोईल अगर ज्यादा डिल्टी होगा तो उससे क्या-क्या प्रब्लम आयेगा मैं आपको आज इस वीडियो में बता पर है और एक लॉक होता है इसके पीछे साइड पर यह इसके लॉक है जो कि मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगा किसे किस तरह से लॉक करते हैं अगर कुलिंग कोईल ज्यादा गंदा होगा तो एयर का फ्लो कम हो जाएगा जो कुलिंग कोईल पर फ्रियॉन रन करता है लिक् लेग्यूलर रन करेगा जिसे के कम्प्रेसर डैमेज भी हो सकता है क्योंकि कुलिंग कोईल के उपर एगा डस्ट आ जाता यह तो गोकुलिंग कोईल से सही से कॉंटेक्ट पर नहीं आएगा जिसके वजह से जो फ्रियॉन है वो बोल नहीं होगा और जो सप्लाइख है वो जो freon section line से जा रहा है compressor के side पे वो पूरे तरीके से vapor form में हो जाए अगर compressor पे जो freon liquid जाएगा अगर operator पे freon boil नहीं होता है तो वो liquid form पे compressor पे जाएगा जो के compressor के oil को और compressor को damage करता है इस जगा पे हम cooling coil को fix करेंगे देख सकते हैं पीछे side पे दो screw था जो के मैंने आपको शुरू में दिखाया एक screw यहाँ पे है जो के cooling coil को body से attach करता है और एक lock है इसके पीछे side पे मैं आपको भी दिखाता हूँ इस side पे इस पे एक lock है तो इस तरह से अगर cooling coil आप कभी भी clean नहीं करते हैं cooling coil अगर जाज़ा dirty होगा filter dirty होगा तो जो air का flow है वो air का flow कम हो जाएगा और जो AC है वो regular run करेगा जिससे के compressor damage होने का chances बढ़ जाता है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह इस तरह से cooling coil इस पे lock हो गया